नमस्कार, Competition Community के इस फास्ट ट्रैक रिवीजन course में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है पोखराज गिरी और इस एफटीआर सेशन में मैं डील करने वाला हूं छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन सब्जेक्ट में। तो पिछली वीडियो में हमने इस एफटीआर सेशन में छत्तीसगढ़ में प्रशासन की शुरुआत की थी और यह इसी कड़ी का दूसरा वीडियो है जिसमें हम देखने वाले हैं छत्तीसगढ़ में ग्रामीण स्तर पे स्थानीय प्रशासन। क्या देखने वाले हैं? तो ग्रामीण स्तर पे स्थानीय प्रशासन। लेकिन वीडियो को चालू करने से पहले मैं आप सभी को बता दूं कि हर संडे 11 बजे हम Competition Community करवाते हैं आप सभी के लिए एक ऑनलाइन टेस्ट, और इस टेस्ट में शामिल होने के लिए आप सभी को क्या करना है, तो शुक्रवार की रात तक आप लोगों को कर लेना है हमारे वेबसाइट पे रजिस्टर, ताकि आप इस टेस्ट में हो सकें शामिल। तो यह हो गई आप सभी के लिए जानकारी। अब शुरू करते हैं प्रश्नों को। आइए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। तो पहला प्रश्न है, ग्राम सभा के बारे में क्या सही नहीं है? तो पहले तो इस नहीं शब्द को आप बिल्कुल समझ लो, हमें यह देखना है कि कौन सी लाइन सही नहीं है। ऑप्शन ए में दिया है इसकी अध्यक्षता सरपंच करता है। अब देखिए, सबसे पहले समझिए कि यह ग्राम सभा क्या होती है। तो ध्यान रखें, एक या एक से अधिक ग्रामों में रहने वाले वे सभी व्यक्ति जिनका नाम उस ग्राम में आता है, किसमें? तो वोटर लिस्ट में, वह सभी मिलके एक संस्था बनाते हैं जिसे कहते हैं ग्राम सभा। अब आप समझिए, इस ग्राम सभा में कोई निर्वाचित या मनोनीत व्यक्ति है क्या? तो नहीं। तो ध्यान रखें, यह जो ग्राम सभा है यह कैसी होगी? तो यह स्थायी होगी। मतलब इसका विघटन कभी हो सकेगा क्या? तो इसका विघटन कभी नहीं हो सकेगा। अब आ जाते हैं सम्मिलन में। तो सम्मिलन की अध्यक्षता के बारे में यह पहला स्टेटमेंट बता रहा है। तो ध्यान रखें, यूं तो सम्मिलन की अध्यक्षता जो है वह करता है कौन? सरपंच। लेकिन अगर कोई ऐसी परिस्थिति आ जाए कि सरपंच जो है वह अनुपस्थित है, तो उस कंडीशन में कौन करने वाला है अध्यक्षता? तो करने वाला है उप सरपंच। ठीक है।
अब मान लिया जाए कि कोई ऐसी परिस्थिति आ जाए कि यह उप सरपंच जो है यह भी अनुपस्थित है, उस कंडीशन में ग्राम सभा में उपस्थित लोग जो हैं वह अपने भीतर से किसी भी एक व्यक्ति को बहुमत से चुन लेते हैं जो कि अब अध्यक्षता करेगा ग्राम सभा के उस सम्मेलन का। वहीं अगर यह ग्राम सभा जो है वह है अनुसूचित क्षेत्र में, उस कंडीशन में आपको ध्यान रखना है अध्यक्षता हमेशा एक एसटी व्यक्ति ही करेगा। और यह एसटी व्यक्ति कौन होगा, तो ध्यान रखें यह पंचायत सदस्य नहीं हो सकता और इसे भी बहुमत से ग्राम सभा में से उस प्रायोजन के लिए चुना जाएगा। तो हमने क्या समझा, सम्मेलन की अध्यक्षता सामान्य क्षेत्र में पहले सरपंच, अनुपस्थित है तो उप सरपंच, अनुपस्थित है वह भी उस कंडीशन में तो ग्राम सभा अपने बीच से किसी ऐसे व्यक्ति को बहुमत से निर्वाचित कर लेगी जो कि अध्यक्षता करेगा या करेगी उस पर्टिकुलर सम्मेलन का। और अगर यह ग्राम सभा अनुसूचित क्षेत्र में है तो अध्यक्षता एसटी करेगा। कौन करेगा, तो कोई एसटी व्यक्ति। और ध्यान रखना यह जो एसटी व्यक्ति है वह पंचायत का सदस्य ना हो और उसे भी बहुमत से चुना जाए। कौन चुने, तो ग्राम सभा अपने बीच में से उस प्रायोजन के लिए चुन ले। अब आ जाते हैं स्टेटमेंट्स पे। तो पहला ऑप्शन ही हमने देखा, इसकी अध्यक्षता सरपंच करता है, तो यहाँ पे देख लिया बिल्कुल सरपंच करता है अध्यक्षता। सरपंच की अनुपस्थिति में उप सरपंच इसकी अध्यक्षता करता है, यह बात भी हम समझ गए कि सरपंच की अनुपस्थिति में उप सरपंच जो है इसकी अध्यक्षता करता है। इसका कार्यकाल पांच वर्ष का होता है। तो मैंने आपको बताया ग्राम सभा जो है वह स्थायी रूप की है, मतलब इसका विघटन नहीं होता। तो जब विघटन नहीं होता तो इसका कार्यकाल कैसे होगा मुझे बताइए। मतलब यह जो तीसरा स्टेटमेंट है यह गलत है, ग्राम सभा का कार्यकाल नहीं होता, ध्यान रखना यह एक स्थायी संस्था है। इसके अलावा चौथा स्टेटमेंट कहता है कि इसे सामाजिक अंकेक्षण की शक्ति प्राप्त है। इंग्लिश में सामाजिक अंकेक्षण को सोशल ऑडिट कहते हैं।
तो पंचायत के कार्यों का सोशल ऑडिट जो है उसे करने का अधिकार या शक्ति किसे प्राप्त होती है? तो ग्राम सभा को प्राप्त होती है। उदाहरण के लिए समझिए, अगर किसी ग्राम पंचायत के अंतर्गत मनरेगा का काम हो तो उस रिपोर्ट को ग्राम सभा में रखा जा सकता है। इसीलिए कहते हैं कि ग्राम सभा को इस सामाजिक अंकेक्षण की शक्ति प्राप्त है। तो हमें क्या पूछा गया था, ग्राम सभा के बारे में क्या सही नहीं है? तो हमने देखा ऑप्शन सी, इसका कार्यकाल पांच वर्ष का होता है, यह सही नहीं है और इसीलिए यह जो ऑप्शन सी है यह होगा सही उत्तर इस प्रश्न क्रमांक एक का। तो यह था हमारा पहला प्रश्न। अब आ जाते हैं दूसरे प्रश्न पे। तो दूसरे प्रश्न में दिया है जनपद पंचायत अध्यक्ष के विषय में क्या सही नहीं है। पहला ऑप्शन है जनपद पंचायत का अध्यक्ष जिला पंचायत का पदेन सदस्य होता है। ऑप्शन बी में दिया है जनपद पंचायत अध्यक्ष जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुना जाता है। तीसरा ऑप्शन है अध्यक्ष का कार्यकाल पांच वर्ष का होता है। और चौथा ऑप्शन है अध्यक्ष को अविश्वास प्रस्ताव द्वारा पद से हटाया जा सकता है। पहले ऑप्शन के लिए हम देख लेते हैं जिला पंचायत की संरचना। तो अगर हम बात करें जिला पंचायत की संरचना को, तो ध्यान रखना सबसे पहले तो होते हैं इसमें निर्वाचित सदस्य जिनका चुनाव होता है निर्वाचन क्षेत्रों से प्रत्यक्ष रूप से। इसके अलावा जिला पंचायत के सदस्य और कौन होते हैं, तो लोकसभा के वे सभी सांसद जिनका निर्वाचन क्षेत्र उस जिले में आए आंशिक या संपूर्ण रूप से, लेकिन उनका निर्वाचन क्षेत्र क्या हो तो पूर्णतः शहरी ना हो। इसके अलावा जिला पंचायत में आगे और सदस्य होते हैं राज्यसभा के सांसद, और कौन से सांसद जिनका निर्वाचन उस जिले से हो और उनका नाम उसी जिले के किसी भी ग्राम पंचायत के वोटर लिस्ट में हो। इसके अलावा ध्यान रखना विधान सभा सदस्य जिनका निर्वाचन उस जिले से हुआ हो, मतलब यह जो विधानसभा क्षेत्र हो वह उस जिले में पूर्णतः या आंशिक रूप से आए और कैसा ना हो तो पूर्णतः शहरी ना हो। इसके अलावा जिला पंचायत की संरचना में और कौन आ जाता है, तो ध्यान रखें उस जिले के अंतर्गत जितने भी जनपद पंचायत हैं उन सभी जनपद पंचायतों के अध्यक्ष आ जाते हैं जिला पंचायत के सदस्य के रूप में। इसके अलावा एक महिला और एक पुरुष निशक्त जन जिनका नाम निर्देशन किसके द्वारा किया जाएगा, तो राज्य सरकार के द्वारा। तो जिला पंचायत की संरचना में क्या देखा, तो यह देखा है कि उस जिला पंचायत क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले जितने भी जनपद पंचायत हैं उन सभी के जो अध्यक्ष हैं वह जिला पंचायत के पदेन सदस्य होते हैं। तो इस प्रकार से देखा जाए तो यह जो पहला ऑप्शन है यह सही है। आ जाएं दूसरे ऑप्शन पे, जनपद पंचायत अध्यक्ष जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुना जाता है। तो ध्यान रखें जनपद पंचायत के जो सदस्य होते हैं इनका तो प्रत्यक्ष निर्वाचन होता है लोगों के द्वारा, लेकिन अध्यक्ष और उपाध्यक्ष इन सभी का जो निर्वाचन है वह कैसा होता है, तो होता है अप्रत्यक्ष रूप से। चूंकि यहां पर प्रत्यक्ष दिया है इसलिए यह जो स्टेटमेंट है होने वाला है गलत। तीसरा ऑप्शन है अध्यक्ष का कार्यकाल पांच वर्षों का होता है। हाँ, प्रथम सम्मिलन से पांच वर्ष का होता है कार्यकाल संपूर्ण जनपद पंचायत का। तो जब जनपद पंचायत का है तो जनपद पंचायत के सदस्यों का भी होगा और अध्यक्षों का भी होगा और उपाध्यक्षों का भी होने वाला है। तो यह स्टेटमेंट भी हो गया सही। चौथा ऑप्शन या चौथा स्टेटमेंट यह कहता है अध्यक्ष को अविश्वास प्रस्ताव द्वारा पद से हटाया जा सकता है। तो ध्यान रखें अविश्वास प्रस्ताव का जो प्रावधान है यह किनके किनके लिए है, तो सबसे पहले ध्यान रखना एक है अध्यक्ष और दूसरा है उपाध्यक्ष। तो अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को हटाने का प्रावधान है अविश्वास प्रस्ताव से।
अब ध्यान रखना, हटाने के लिए सबसे पहले क्या करना होगा, तो इस प्रस्ताव को लाना होगा। तो इस प्रस्ताव को विचार में लाने के लिए जो बहुमत चाहिए होता है वह होता है तीन बटे चार। किसका तीन बटे चार? तो ध्यान रखना उपस्थित और निर्वाचित। और ऐसे किसी भी प्रस्ताव को पारित करने के लिए बहुमत चाहिए होता है दो बटे तीन। दो बटे तीन किसका? तो ध्यान रखना कुल निर्वाचित का। तो हमने समझा कि अविश्वास प्रस्ताव जो है अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को हटाने के लिए लाया जा सकेगा। ऐसे प्रस्ताव को लाने के लिए तीन बटे चार बहुमत चाहिए किसका? तो उपस्थित और निर्वाचित। तो हमने क्या देखा, अध्यक्ष को हटाने के लिए अविश्वास प्रस्ताव को लाया जा सकता है, मतलब यह जो ऑप्शन डी है यह भी सही है। अब हमें प्रश्न में क्या बताना है कि क्या सही नहीं है। तो नहीं में देखिए हमने देखा था ऑप्शन बी कि जनपद पंचायत अध्यक्ष जो है उसे जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुना जाता है, यह स्टेटमेंट था गलत और इसीलिए प्रश्न क्रमांक दो का सही उत्तर होगा ऑप्शन बी। तो यह था हमारा दूसरा प्रश्न। अब हम आ जाते हैं अपने तीसरे प्रश्न पे, ग्राम पंचायत के विषय में सही नहीं है। ऑप्शन डी से शुरुआत करते हैं। दिया है न्यूनतम निर्वाचन क्षेत्र दस होते हैं। तो मैं आपको बता दूं ग्राम पंचायत के अंतर्गत आने वाले वार्डों की संख्या दस से बीस के बीच में होती है। तो न्यूनतम दस है तो बिल्कुल सही बात है। दूसरा स्टेटमेंट, गणपूर्ति के लिए एक बटे दो मतलब पचास प्रतिशत सदस्यों का होना अनिवार्य है। तो हाँ, किसी भी सम्मेलन में गणपूर्ति के लिए एक बटे दो सदस्यों का होना अनिवार्य है। सम्मेलन की ही बात करें तो प्रत्येक माह एक बैठक होना अनिवार्य है, तो यह बात भी सही है। अब आ जाते हैं ऑप्शन ए पे, सरपंच का चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से होता है। तो देखिए सरपंच का चुनाव आप सभी जानते हैं कि प्रत्यक्ष रूप से होता है, मतलब यह जो ऑप्शन ए है यह अपने आप में गलत है। और हमें प्रश्न में क्या पूछा गया है, हमें पूछा गया है कि क्या सही नहीं है, तो हमें बताना है कि यह जो ऑप्शन ए है यह सही नहीं है, और इसीलिए क्वेश्चन थ्री का सही आंसर क्या है, तो आंसर है ऑप्शन ए। अब आ जाते हैं अपने चौथे प्रश्न पे। तो देखिए चौथा प्रश्न क्या है, निर्वाचन के संबंध में कौन सा सुमेलित नहीं है। पहले है सरपंच, फिर है उप सरपंच, फिर है पंच, फिर है जनपद पंचायत सदस्य, फिर है जिला पंचायत अध्यक्ष। तो देखिए सरपंच जो है उसका चुनाव कैसा होता है, तो होता है प्रत्यक्ष रूप से।
उप सरपंच का कैसे होता है? तो अप्रत्यक्ष रूप से। पंच का तो ध्यान रखना पंच का भी प्रत्यक्ष रूप से होता है। जनपद पंचायत में सदस्यों का चुनाव भी होता है प्रत्यक्ष रूप से और जिला पंचायत के अध्यक्ष का चुनाव होता है अप्रत्यक्ष रूप से। तो हमें क्या बताना है, कौन सा सुमेलित नहीं है। तो अगर ग्रुप बना ले तो प्रत्यक्ष रूप से जिनका निर्वाचन होता है वह है सरपंच, इसके अलावा है पंच जो कि दिया है तीन में, और उसके अलावा है जनपद पंचायत सदस्य जो कि दिया है किसमें, तो चार नंबर में। अब अप्रत्यक्ष का अगर हम ग्रुप बना लें तो अप्रत्यक्ष का ग्रुप क्या है, तो देखिए एक है दो और दूसरा है पांच। तो दो में क्या दिया है, तो दिया है उप सरपंच, पांच में क्या दिया है, तो दिया है जिला पंचायत अध्यक्ष। तो हमें बताना था कौन सा सुमेलित नहीं है। तो देखिए वैसे तो एक तीन चार भी सुमेलित नहीं है और दो और पांच भी सुमेलित नहीं है। अब आ जाएं ऑप्शंस पे, तो हमें एक तीन चार दिख रहा है क्या, तो बिल्कुल दिख रहा है। अब कुछ लोगों के मन में प्रश्न आएगा सर दो पांच तो नहीं दिया है लेकिन इनमें से कोई नहीं भी तो दिया है, तो क्या इसका हम चयन कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते थे, लेकिन एक तीन चार नहीं दिया होता तो जरूर कर सकते थे। लेकिन चूंकि एक तीन चार मतलब एक ग्रुप तो बताया ही गया है ना जो कि सुमेलित नहीं है, तो जब एक ऑलरेडी सही ऑप्शन है तो उसके रहते आप इनमें से कोई नहीं को अगर लगाएंगे तो प्रश्न गलत हो जाएगा आपका। इसीलिए इसका सही उत्तर होगा बी एक तीन चार, और यह रहा आपका चौथा प्रश्न। अब आ जाते हैं हम किस पे, तो अपने पांचवें प्रश्न पे। अब पांचवा जो प्रश्न है यह आधारित है मल्टीपल स्टेटमेंट्स पे। तो देखते हैं, हमें सबसे पहले बताना है क्या सही है। सबसे पहले पहला स्टेटमेंट कहता है एक मतदाता पंच और सरपंच का चुनाव एक साथ लड़ सकता है। तो मैं मान लेता हूं, अपना ही उदाहरण लेता हूं कि मैं हूं किस जिले से, तो रायपुर जिले से। अब इस रायपुर जिले में एक जिला पंचायत है। अब इस जिले पंचायत के अंदर हम मान लेते हैं कि चार जनपद पंचायत है और क्या नाम है, तो ए बी सी और अब मैं इस ए जनपद पंचायत के अंतर्गत एक ग्राम है जिसका नाम है जी, उस ग्राम से मैं हूं। मतलब देखा जाए तो मैं अपने ग्राम से पंच का चुनाव लड़ सकता हूं, मैं अपने ग्राम से सरपंच का भी चुनाव लड़ सकता हूं, मैं अपने विकासखंड ए से जनपद पंचायत का भी चुनाव लड़ सकता हूं और मैं अपने जिले रायपुर से जिला पंचायत का भी चुनाव लड़ सकता हूं।
ठीक है, अब शुरुआत करते हैं, समझते हैं एक एक करके सभी स्टेटमेंट्स को। पहला स्टेटमेंट कहता है एक मतदाता पंच और सरपंच का चुनाव एक साथ लड़ सकता है। तो ध्यान में रखेंगे एक मतदाता जो है वह एक साथ एक ही पद के लिए दो अलग-अलग निर्वाचन क्षेत्रों से नहीं लड़ सकता। मतलब मैं एक वार्ड से पंच के लिए लड़ूं और दूसरे वार्ड से भी पंच के लिए लड़ूं, यह पॉसिबल नहीं है। लेकिन अगर मैं अपने वार्ड से पंच के लिए लड़ रहा हूं और मैं अपने पूरे ग्राम से सरपंच के लिए लड़ रहा हूं, तो आप समझिए कि मेरा निर्वाचन क्षेत्र जो है वह एक ही नहीं है, वह अलग हो गया। पंच के लिए मेरा सिर्फ वार्ड है और सरपंच के लिए मेरा पूरा ग्राम है। तो उस आधार पर देखा जाए तो बिल्कुल पंच और सरपंच के लिए मैं एक साथ चुनाव लड़ सकता हूं। अब एक मतदाता दो वार्डों से पंच का चुनाव लड़ सकता है। अभी मैंने आपको बताया आप एक ही पद के लिए दो निर्वाचन क्षेत्रों से चुनाव नहीं लड़ सकते, इस आधार पर यह स्टेटमेंट हो गया गलत। अगला, एक मतदाता दो ग्रामों से ग्राम पंचायत के लिए सरपंच का चुनाव लड़ सकता है। फिर से वही एक पद के लिए आप दो अलग-अलग निर्वाचन क्षेत्रों से लड़ रहे हैं, तो यह भी बात हो गई गलत। इसके बाद एक मतदाता सरपंच और जनपद पंचायत सदस्य का चुनाव लड़ सकता है, बिल्कुल लड़ सकता है। सरपंच के लिए आपका जो निर्वाचन क्षेत्र है आपका गांव है, जनपद पंचायत के लिए आपका निर्वाचन क्षेत्र वहां का वार्ड हो जाएगा, आप लड़ सकते हैं। एक मतदाता जनपद पंचायत सदस्य और जिला पंचायत सदस्य का चुनाव लड़ सकता है, बिल्कुल स्टेटमेंट चार के जैसा ही इसका एक्सप्लेनेशन है, पांचवा का भी यह भी पॉसिबल है। फिर आता है स्टेटमेंट छठवां, एक मतदाता दो निर्वाचन क्षेत्रों से जनपद पंचायत सदस्य का चुनाव लड़ सकता है, नहीं लड़ सकता, मैं बता चुका हूं, सेम पद दो निर्वाचन क्षेत्र नहीं हो सकता। फिर एक मतदाता दो निर्वाचन क्षेत्रों से जिला पंचायत सदस्य का चुनाव लड़ सकता है, बिल्कुल छठवें के जैसे यह भी सातवां स्टेटमेंट, यह भी गलत। आठवां स्टेटमेंट है एक मतदाता सरपंच और जिला पंचायत सदस्य का चुनाव एक साथ लड़ सकता है, लड़ सकता है। सरपंच की परिस्थिति में आपका निर्वाचन क्षेत्र ग्राम है, जिला पंचायत की परिस्थिति में आपका जो निर्वाचन क्षेत्र है वहां का वार्ड है, ठीक है, तो यह स्टेटमेंट हो जाएगा सही। अब देखिए हमें क्या बताना है, क्या सही है, तो हमने देखा स्टेटमेंट प्रथम, उसके बाद चौथा, उसके बाद पांचवा और उसके बाद आठवां जो है वह है सही। तो एक, चार, पांच और आठ ये जो स्टेटमेंट्स हैं यह है सही, और यह दिए हैं किसमें, तो ऑप्शन क्रमांक डी में, इसलिए ऑप्शन क्रमांक डी एक, चार, पांच और आठ जो है यह होने वाला है सही, और इस प्रकार पांचवें प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी। अगला है हमारा छठवां प्रश्न, जिला पंचायत के गठन के विषय में निम्न में से कौन सा कथन गलत नहीं है, मतलब हमें बताना है कौन सा कथन जो है वह सही है।
पहला स्टेटमेंट कहता है निर्वाचन क्षेत्रों से निर्वाचित सदस्य। वैसे भी मैं इसे डिटेल में आपको क्वेश्चन नंबर टू में समझा ही चुका हूं कि जिला पंचायत के अंतर्गत निर्वाचन क्षेत्रों से निर्वाचित सदस्य चुने जाते हैं। तो पहला स्टेटमेंट है यह तो सही है। अब दूसरा स्टेटमेंट, लोकसभा के सभी सदस्य जो कि जिले से निर्वाचित किए जाते हैं। अब इसको एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। एग्जाम्पल में पहला कंडीशन है हमारा जिला रायपुर, जिसमें एकमात्र लोकसभा का क्षेत्र है जो कि कैसा है तो आंशिक रूप से ग्रामीण है और आंशिक रूप से कैसा है तो शहरी है। अब उसी का एक दूसरा रूप देखें, मान लेते हैं कि इस रायपुर जिले में दो लोकसभा क्षेत्र हैं, एक है रायपुर शहरी और एक है रायपुर ग्रामीण। तो समझिए, लोकसभा के सभी सदस्य हो गए, मतलब इस कंडीशन में शहरी और ग्रामीण दोनों हो गए। लेकिन ध्यान रखना है, मैंने आपको क्वेश्चन नंबर टू में ही बताया था कि लोकसभा के सदस्य कैसे सदस्य जिनका निर्वाचन क्षेत्र संपूर्ण रूप से शहरी ना हो, मतलब कैसा हो तो पूरा शहरी ना हो, कम से कम कुछ हिस्सा उसका ग्रामीण होना चाहिए। तो मान लेते हैं अगर रायपुर जिले के अंदर दो लोकसभा क्षेत्र होते या दो लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र होते, एक शहरी एक ग्रामीण, तो शहरी में जो लोकसभा सांसद होते वह इस जिला पंचायत के सदस्य नहीं होते, सिर्फ उस क्षेत्र से निर्वाचित जो लोकसभा सदस्य हैं वह जिला पंचायत के पदेन सदस्य बनते। तो हमने क्या समझा, यह शब्द सभी लिखना सही नहीं है, सभी के जगह क्या होना चाहिए था, ऐसे सदस्य जिनका निर्वाचन क्षेत्र संपूर्ण रूप से शहरी या नगरी न हो, और इसलिए यह स्टेटमेंट होने वाला है गलत। तीसरा स्टेटमेंट है राज्यसभा के सभी सदस्य जो जिले से निर्वाचित किए जाते हैं या किए गए हैं। तो राज्यसभा के संदर्भ में भी ध्यान रखें, अगर यह कंडीशन है कि राज्यसभा का जो सदस्य है वह उस जिले के अंतर्गत किसी नगरीय क्षेत्र से आता है, मतलब नगरीय निकायों से आता है, तो वह इस जिला पंचायत का पदेन सदस्य नहीं बनेगा। उसे भी किस क्षेत्र से आना होगा, तो ध्यान रखना उसका जो वोटर आईडी है वो कहां का होना चाहिए, तो उस जिले के अंतर्गत किसी भी ग्राम पंचायत से होना चाहिए। और इसीलिए यहां पर भी शब्द सभी लिखना सही नहीं है, क्योंकि राज्यसभा का वह सदस्य जो कि जिले से निर्वाचित तो हो लेकिन उसका नाम जो है वह वोटर लिस्ट में आए, कहां के वोटर लिस्ट में आए, तो ध्यान रखना उस जिले के अंतर्गत किसी भी ग्राम पंचायत में।
तो इसलिए यह तीसरा स्टेटमेंट भी होगा गलत। चौथा स्टेटमेंट, जनपद पंचायतों के समस्त अध्यक्ष, यह तो हम देख चुके हैं क्वेश्चन नंबर टू में कि जनपद पंचायतों के जितने अध्यक्ष होते हैं वह जिला पंचायत के पदेन सदस्य बन ही जाते हैं। इसके अलावा पांचवा स्टेटमेंट है विधानसभा के सभी सदस्य जो कि जिले से निर्वाचित किए जाते हैं। अब इसको समझने के लिए फिर से एग्जांपल लेते हैं रायपुर का। अब इस रायपुर में चार विधानसभा क्षेत्र हैं, रायपुर उत्तर, रायपुर दक्षिण, रायपुर पश्चिम और एक है रायपुर ग्रामीण। तो ध्यान रखना, रायपुर ग्रामीण से जो विधायक हैं वह तो इस जिला पंचायत के पदेन सदस्य होंगे, लेकिन चूंकि यह रायपुर उत्तर, दक्षिण और पश्चिम जो है यह कैसे हैं, तो पूर्णतः नगरीय क्षेत्र हैं, इसलिए यहां के जो विधायक हैं वह जिला पंचायत के पदेन सदस्य नहीं हो सकते। इसलिए यह जो शब्द सभी है सही नहीं है, पांचवा स्टेटमेंट गलत होगा। छठवां स्टेटमेंट कहता है जिले से निर्वाचित विधानसभा के ऐसे सदस्य जिनका निर्वाचन क्षेत्र पूर्णतः नगरीय क्षेत्र ना हो। तो यह अभी हमने डिस्कस किया है कि पूर्णतः नगरी ना हो तो ऐसे विधानसभा सदस्य जो हैं वह जिला पंचायत के क्या होंगे, तो पदेन सदस्य रहने वाले हैं, इसलिए छठवां स्टेटमेंट जो है वह सही है। अब हमें क्या बताना था, क्या गलत नहीं है, तो हमने देखा एक, चार और छह गलत नहीं है। अब एक, चार, छह किसमें दिया है, ऑप्शन डी में दिया है, इसलिए ऑप्शन डी है छठवें प्रश्न का सही उत्तर। अब आ जाते हैं अपने सातवें प्रश्न पे। सातवां प्रश्न है, जनपद पंचायत के उपाध्यक्ष के निर्वाचन में किसे मत देने का अधिकार है। तो समझिए, सबसे पहले उपाध्यक्ष का निर्वाचन हो रहा है, मतलब कैसा हो रहा है, तो ध्यान रख लो, अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचन हो रहा है। अब अप्रत्यक्ष रूप से जब निर्वाचन हो रहा है तो ध्यान रखना, जनपद पंचायत के जितने सदस्य जो कि कैसे हो, निर्वाचित हो, सिर्फ उन्हें ही अधिकार होता है उपाध्यक्ष के निर्वाचन में। तो ऑप्शन बी में दिया है जनपद पंचायत के कैसे सदस्य, निर्वाचित सदस्य। ध्यान रखना, अप्रत्यक्ष निर्वाचन में मत देने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ निर्वाचित सदस्यों को होगा जब हम बात करते हैं जनपद पंचायत के उपाध्यक्ष के निर्वाचन की। समझ में आया? तो इसलिए ऑप्शन बी जो है वह सही ऑप्शन होगा आपके सातवें प्रश्न का। अब आ जाता है हमारा आठवां प्रश्न। आठवां प्रश्न है, चुनाव लड़ने के लिए प्रतिभूति निक्षेप के विषय में सही क्या है? तो मैं आपको बता दूं, प्रतिभूति निक्षेप अभी पंच के लिए पचास रुपए है, सरपंच के लिए एक हजार है। बात करें जनपद पंचायत सदस्य की तो कितना है, तो दो हजार है, और जिला पंचायत के सदस्य के लिए है कितना, तो है चार हजार। तो मैंने क्या बताया, पंच का पचास रुपए, सरपंच का एक हजार, सदस्य जनपद पंचायत का कितना है दो हजार और सदस्य जिला पंचायत का कितना है तो चार हजार। तो सही क्या है, तो है एक, तीन, छह और आठ। एक और चीज आपको बता दूं, किसी भी प्रकार का अगर आरक्षण है, मतलब एससी, एसटी, ओबीसी या महिला, उस कंडीशन में यह प्रतिभूति निक्षेप या सिक्योरिटी डिपॉजिट हो जाता है आधा या पचास प्रतिशत। अब उस आधार पर आप लोग कहेंगे कि सर ये पांच सौ भी सही है, तो फिर यहां पर दो हजार भी सही है, लेकिन यहां पर प्रश्न को समझना बहुत जरूरी है। ध्यान रखना, अगर आपसे स्पेसिफिकली पूछा गया है कि इस आरक्षण के साथ प्रतिभूति निक्षेप कितना है, तब तो आप इन सभी को फिफ्टी परसेंट करके सही मानेंगे। लेकिन जब किसी भी आरक्षण की बात नहीं है, सीधा सीधा प्रतिभूति निक्षेप पूछा है, तो ध्यान रखो कितना है, पचास है, एक हजार है, दो हजार है और चार हजार। पचास पंच, एक हजार सरपंच, जनपद पंचायत सदस्य के लिए दो हजार और जिला पंचायत सदस्य के लिए चार हजार। तो फिर से याद दिला दूं, अगर कुछ नहीं दिया है, आरक्षण से संबंधित एक बात भी अगर प्रश्न में नहीं है, मतलब सीधी बात हो रही है किसकी, तो डायरेक्ट अनारक्षित रूप से प्रतिभूति निक्षेप की। तो उस कंडीशन में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अगर आरक्षण के संदर्भ में पूछना होता तो सीधा सीधा उस आरक्षण के बारे में आपको प्रश्न में ही दे दिया होता, इसलिए कंफ्यूज नहीं होना। आंसर होगा एक, तीन, छह और आठ। और यह जो ऑप्शन डी है वहीं पे दिया है एक, तीन, छह, आठ, तो ऑप्शन डी जो है वह सही है आपके आठवें प्रश्न के लिए। इसके बाद आ जाते हैं हम अपने नौवें प्रश्न पे। ग्राम पंचायत के कार्यकाल की गणना किस तिथि से होती है? तो तिथि की गणना के लिए मैं आपको बता दूं, जैसे ही ग्राम पंचायत का चुनाव होता है उसका रिजल्ट आता है और रिजल्ट का प्रकाशन होता है किसमें, तो राजपत्र में। प्रकाशन के तीस दिन के भीतर पंचायत सचिव होता है वह बुलाता है प्रथम बैठक या प्रथम सम्मेलन, और इस प्रथम सम्मेलन से ही पांच वर्ष का होता है इस ग्राम पंचायत का कार्यकाल। तो कितना होता है, तो पांच वर्ष का। कब से, तो प्रथम सम्मेलन से। प्रथम सम्मेलन कौन बुलाता है, तो पंचायत सचिव। कब बुलाता है, तो राजपत्र में प्रकाशन के तीस दिन के भीतर। अब देखते हैं ऑप्शंस को। तो ऑप्शन ए में दिया है पंचायत चुनाव के परिणाम घोषणा तिथि, तो हमने क्या देखा, घोषणा तिथि से नहीं। दूसरा दिया है पंचायत चुनाव परिणाम घोषणा की अधिसूचना, तो क्या अधिसूचना से होता है, नहीं। अगला है पंचों और सरपंचों की शपथ ग्रहण की तिथि, तो यह भी नहीं देखा। हमने क्या देखा है, प्रथम सम्मेलन से पांच वर्ष। तो इसकी जो गणना है वह कब से, तो ध्यान रखना प्रथम सम्मेलन से होती है 5 वर्ष। इसके संबंध में और भी बहुत सारी चीजें दी हैं जिसको आप बुक्स में और अलग-अलग कोर्सेज में पढ़ सकते हैं। मैं जनरली बता रहा हूं जो टर्म या जो कार्यकाल होता है वह कितने वर्षों का, तो 5 वर्षों का कार्यकाल होता है। तो कब से होता है? प्रथम सम्मेलन से, जो कि दिया है ऑप्शन डी में, इसलिए ऑप्शन डी जो है वह सही ऑप्शन है आपके नौवें प्रश्न का। इसके बाद है आज का आखिरी सवाल, ग्राम पंचायत के उप सरपंच को कैसे प्रत्यावर्तित किया जा सकता है? तो पहले आप लोग अपना कॉन्सेप्ट जो है उसे क्लियर करिए। तो जब ग्राम पंचायत का चुनाव होता है तो पंच और सरपंच जो है उसका प्रत्यक्ष निर्वाचन होता है। अब इसी पंचों के बीच से उप सरपंच का होता है अप्रत्यक्ष निर्वाचन। एक चीज आपको और बता दूं, पंच और सरपंच को तो प्रत्यावर्तित या रिकॉल किया जा सकता है, ठीक है, लेकिन उप सरपंच और सरपंच की बात करें तो इनको हटाने के लिए क्या है, तो है अ-, अविश्वास प्रस्ताव। ठीक है, तो एक ही व्यक्ति है जो कि अपने वार्ड के लिए तो पंच है, लेकिन पूरे ग्राम पंचायत के लिए वह उप सरपंच है। तो जब सरपंच और उप सरपंच को हटाना हो तो उसके लिए प्रावधान है अविश्वास प्रस्ताव का। लेकिन अगर पंच और सरपंच को हटाना हो तो उसे प्रत्यावर्तित किया जा सकता है। तो सरपंच के लिए तो दोनों ही हैं, अविश्वास प्रस्ताव भी लाया जा सकता है, प्रत्यावर्तित भी किया जा सकता है, लेकिन पंचों को प्रत्यावर्तित करते हैं और उप सरपंच को प्रत्यावर्तित नहीं किया जाता, उसके खिलाफ लाया जाता है क्या, तो अविश्वास प्रस्ताव। अविश्वास प्रस्ताव के बारे में हम देख ही चुके हैं तीन बटे चार और दो बटे तीन को। तो सरपंच के केस में प्रत्यावर्तन के लिए ध्यान रखना, ग्राम सभा की कुल सदस्यता के एक बटे तीन लोग हस्ताक्षरित सूचना दें और उसके बाद अगर ऐसे प्रस्ताव पर ग्राम सभा की कुल सदस्यता का आधे से अधिक अगर क्या मिल जाए बहुमत, तो यह जो प्रत्यावर्तन है इसे पूर्ण माना जाता है और जो संबंधित पदाधिकारी होता है उसके पद को तत्काल रूप से रिक्त माना जाता है। हालांकि उसे आगे इसको चैलेंज करने का प्रावधान दिया है, लेकिन उस समय तो उस पद को रिक्त माना जाता है। तो पूरे ग्राम सभा सरपंच के लिए, सिर्फ वार्ड का पंच के लिए प्रत्यावर्तन। तो ध्यान रखना, प्रत्यावर्तन शब्द जो है यह उप सरपंच के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाता, पंच और सरपंच के लिए किया जाता है। उप सरपंच के लिए जो शब्द है जिसका इस्तेमाल होता है वह है अविश्वास प्रस्ताव। अब क्वेश्चन में दिया है ग्राम पंचायत के उप सरपंच को कैसे प्रत्यावर्तित किया जा सकता है, तो हम समझ गए कि प्रत्यावर्तन जो है उप सरपंच का नहीं होता। तो उस कंडीशन में बहुमत, स्पष्ट बहुमत, दो बटे तीन बहुमत, यह तो सही हो ही नहीं सकते। क्यों? क्योंकि प्रत्यावर्तन तो होता नहीं है उप सरपंच का। इसलिए आपका सही आंसर क्या होगा? तो सही आंसर होने वाला है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। और इस प्रकार ऑप्शन डी जो है वह है दसवें प्रश्न का सही उत्तर। तो यह थे ग्रामीण स्थानीय प्रशासन से दस कुछ इंपॉर्टेंट और कंसेप्चुअल प्रश्न। मेरे अगले वीडियो में आप सभी से मुलाकात होगी नगरीय स्थानीय प्रशासन के साथ। तो मैं आशा करता हूं कि मेरा ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा और आप सभी से मुलाकात होगी मेरे आने वाले वीडियोस में। तब तक के लिए thank you and take care.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए कंपटीशन Community के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।